इसी डिसाइन को मैं cotton anchor thread से बनाने वाली हूँ, मेरी subscriber की request थी कि मैं picot stitch को beads या pearl के साथ सीखाऊं, तो ये beads यूज़ कर रही हूँ, मैं आप कोई भी pearl यूज़ कर सकते हैं, सबसे पहले thread को attach करेंगे, single stitch बनाएंगे, small picot बनाने के लिए two time wrap करते हैं और बड़ा picot बनाने के लिए three time wrap करते हैं, तो मैं थोड़ा सा बड़ा बना रही हूँ, तो मैंने ये three time wrap किया हैं मैंने, anti clockwise turn लगाते हुए, अब इसे निकाल देंगे, इस तरह से, अब same space में needle को insert करते हुए, इसके ऊपर हमें ये chain को इस तरह से लेके आना ये stitch को, और ये एक attached thread है, इस पे needle रखना है, और ये eight जैसा दिख रहा है, इसे thread को ऊपर से pull करना है इस तरह से, और ये picot बन गया, अब ये picot को, फिर से हम, एक stitch लेंगे, इसे attach कर देगे, अब bead add करेगे, bead को भी attach कर देगे, और फिर से, ये ही design को repeat करेंगे, जो starting में repeat किये थे, single stitch, needle को same space में insert करते वे, three turn लगा है, इस तरह से, straight कर दे, और इस तरह से needle को निकाल दे, और इसे slowly नीचे slide करे, इसके अंदर फिर से needle को same space में insert करते हुए, इस तरह से knot लेगे इसके उपर, अब इसे इसके उपर लेके आएगे, और ये जो attach thread है, इसमें needle को रखते हुए इसे hold करके रखेगे इस तरह से, और thread को उपर से pull करेगे, तो इस तरह से picot बन गया, अब इसे भी थोड़े से distance पर attach कर देगे, और same repeat करते हुए, फिर से एक bead को add करेगे, तो alternate बना रहे है, picot stitch with beads, तो same continue करें जिस तरह से मैंने starting में किया था और ये design को complete करें, मैं जए और वग थाओ ये जएमारी जाYo को जएखे है, झाल झाल